जोहार सभी को जोहार आज हम लोग गूमने के लिए आए हैं बहुत दिन के बाद में आज समय मिला तो और यहां का नजारा देख करके हम लोग को बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन यहां पे न सब अपने कावें ब्यास्त है अभी धान कटनी का समय है बच्चे लोग देखे हम लोग की वो लोग पशों को चराने के लिए ले जा रहे है खलियानों में धान की मिशाई हो रही है और पूआलों को अलग किया जा रहा है कुछ महिलाएं माताएं जो हैं वे लोग धान काटने का काम कर रहे हैं तो चलिए हमारे इस ब्लोग में बने रहे हैं और हम लोग आपको दिखाते हैं गाउं का नजारा कि किस दरह गाउं में काम किया जा रहा है यह वीडियो चारकंड के एक छोटे से गाउं के है गरीब किसान मेहनत मज़्दूरी कर फसलों की बुआई करते हैं और जब फसल पक जाती है तो उसकी कटाई करते हैं पूरुश खलियान तयार कर रहा है महीला खलियान की गोबर से लिपाई कर रही है यहां हम देख रहे हैं कितना सुन्दर नजारा सभी गाउं की महीलाएं मिलकर फसल की कटाई कर रहे हैं और हम देख रहे हैं कि बच्चे भी साथ में हैं और वो भी इस समय का काफी आनन्द उठा रहे हैं यहां पे पूरुश काटे गए फसल को एक जगाई गठा कर रहे हैं महीला फसल को अपनी सिर पर ढोकर खलियान की ओर ले रही है पूरुश भी फसल को खलियान की ओर ले रहे हैं और उसके साथ साथ में कुछ पशो भी है यहां पे फसल को काट करके रखा गया है और इसको मीजने के बाद में जो गुवाल बाकी है वो इधर रखा गया है किनारे पे गांज को धिरे धिरे पशोन की सायता से पूरे परिवार मिलकर मीज रहे हैं और इसे हम अस्थानिय भाष्या में दोरी खेदना कहते हैं और यह काम सुबह से शाम तक परिवार वाले बारी बारी से करते हैं अरे वाँ गांगे बच्चों के खेल कुछ इस तरह रहा हैं रहते हैं देखिए यह लोग वाल में कितनी मस्ती के साथ खेल रहे हैं खुबानन दा रहा है इनको उचल कुद करना हमारा ये वीडियो कैसा लगा जरूर हमें कमेंट करके बताएए अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करना ना भूले और चैनल में नहीं हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यावाद